दोस्तों, हम सभी को अपने बालों से बहुत प्यार होता है। हर कोई चाहता है बाल सुंदर हों, घने हों, लंबे हों, उसमें एक चमक हो कि हर कोई देखे तो बोले वाह क्या बाल हैं। बहुत लोगों के तो बचपन से ही बहुत सुंदर बाल होते हैं, क्योंकि बचपन में ही उनके बालों की, उनके स्वास्थ्य की अच्छे से देखभाल की जाती है। और जब देखभाल किसी चीज़ की आप अच्छे से करेंगे तो आपको उसका रिजल्ट भी बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। आज की ये जो रेमेडी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत घरेलू नुस्खा है। ये आपके बालों की लंबाई बढ़ाएगा। आपके बालों में किसी भी प्रकार का कोई dandruff है या फिर कोई इन्फेक्शन है उसको ये बहुत अच्छे से हटाएगा। बालों में नमी प्रदान करेगा, एक नेचुरल शाइन देगा, एक जो स्वाभाविक से शाइन होनी चाहिए बालों में वो आपको प्रदान होगी। आपके बालों की दो मुँहे बालों की प्रॉब्लम खत्म होगी, dandruff खत्म होगी। अगर बालों में जुएं लीखे हैं तो उनसे भी आपको छुटकारा मिल जाएगा। किस प्रकार से करना है चलिए देख लेते हैं। मैंने मेरी बेटी के बालों में शुरू से ही कोई ना कोई सीरम, कोई ना कोई ऑयल हमेशा लगाया है, जिससे कि आप देख सकते हैं मेरी बेटी के बाल कितने ज़्यादा घने लग रहे हैं। आज भी इस रेमेडी को बनाने के लिए बहुत ही घरेलू नुस्खा लेके आई हूँ, जिसको आप घर पर बहुत आसानी से बना सकते हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूँ रेखा सिंह। आपको अगर टाइटल और थंबनेल देख के वीडियो कुछ भी पसंद आ गया हो तो लाइक जरूर दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकॉन के साथ में आगे के वीडियोस देखने के लिए। इस वीडियो को स्टार्ट करने के लिए, इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें लेना है एक एक चम्मच कलौंजी और मेथी, और इसको हमें भिगो के रखना है कम से कम दो घंटे के लिए। कलौंजी में पाए जाते हैं बहुत ही ज़रूरी पोषक तत्व जो हमारे बालों की ग्रोथ तो बढ़ाते ही हैं, हमारे बालों को स्वस्थ रखने में भी बहुत हेल्प करता है। ये बालों को झड़ने से भी रोकती है और बालों की ग्रोथ को डबल करती है। साथ में हमने लिया है इसमें मेथी दाना। मेथी दाना में पाया जाता है हाई प्रोटीन और निकोटीन एसिड, जो कि हमारे बालों की हेयर फॉल की प्रॉब्लम को खत्म करता है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन को खत्म करता है। अगर आपकी स्किन के ऊपर किसी भी प्रकार का कोई स्कैल्प का इशू है, मतलब ड्राइनेस है, बालों में बाल्डनेस है, मतलब बाल बहुत ज़्यादा से एक, एक, एक जगह से हट रहे हैं, या फिर आपके बाल बहुत ज़्यादा पतले हैं, तो आपको फेनुग्रीक सीड मतलब कि मेथी दाना का रेगुलर कोई ना कोई हेयर मास्क अपने बालों में ज़रूर लगाना चाहिए। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा पतले हो गए हैं, कम हो गए हैं, या आपको दिख रहा है कि स्कैल्प का कोई इशू है, तो आपको मेथी दाना ज़रूर अपने बालों में लगाना चाहिए। अब साथ में हमने ली है जी धृत कुमारी। हाँ जी, धृत कुमारी देख के आपको नाम अजीब सा लगा होगा। इसको आजकल हम बोलते हैं जी एलोवेरा। नेचुरल वाला एलोवेरा आपको इसमें लेना है, इसमें हमें मार्केट वाला नहीं लगेगा। इस प्रकार की पत्तियां आपको मिल जाती हैं एलोवेरा की बहुत आसानी से, हर किसी के घर में भी होती हैं आजकल तो, नहीं तो गार्डन में तो आपको मिल ही जाएंगी। इस प्रकार से मेरे पास एक्चुअली ये पतली वाली पत्तियां थी, मोटी वाली मैंने नहीं यूज की हैं, क्योंकि हमें इसको अभी आगे जाके जो पेस्ट बनाना है उसके लिए आपको पत्तियां पतली भी चलेंगी। हमें सिर्फ क्या करना है, साइड से उसके कांटे काट देने हैं, क्योंकि उसमें एक ऐसा पदार्थ पाया जाता है जो कि हमारी स्किन और हमारे बालों के लिए अच्छा नहीं है। तो हमें सिर्फ और सिर्फ इसके साइड के जो कांटे हैं इसी को निकालना है।
एलोवेरा में पाया जाता है vitamin A, vitamin B, vitamin C. अब सोचिए विटामिन की कितनी सारी मात्रा सिर्फ इस एक एलोवेरा में हमें मिल जाती है। एलोवेरा के मैंने बहुत सारी remedies, cream, night cream, wrinkles के लिए क्रीम बहुत सारी मैंने बना के ऑलरेडी अपने चैनल पर अपलोड की हुई है दोस्तों। आप देख सकते हैं उसका इतना अच्छा रिजल्ट हमें मिलता है। इतना ही रिजल्ट हमें आज अपने बालों के लिए भी मिलने वाला है, क्योंकि आज मैं आपके साथ जो शेयर कर रही हूँ रेमेडी, ये मैं मेरी बेटी के बालों में बहुत बार लगा चुकी हूँ। एलोवेरा आपके बालों को मजबूत बनाता है, बालों की जड़ों को मजबूत बनाता है। जो हमारे स्कैल्प होते हैं जहाँ से ज़्यादातर बाल टूटते हैं, उसको ये मजबूती देता है। साथ ही साथ ये आपके डैंड्रफ से भी आपको निजात दिलाता है। अगर बालों में बहुत ज़्यादा डैंड्रफ है दोस्तों, तो अगर आप एलोवेरा का कोई भी मास्क अपने बालों में लगाते हैं, हेयर मास्क, तो ये आपके बालों की जो डैंड्रफ है उससे छुटकारा दिलाएगा। देखिए कितना जूसी है ये, इतना जूसी है कि मतलब इसको खाने का दिल करता है। इसको आप पी भी सकते हैं दोस्तों। आपको पता है एलोवेरा को अगर आप पीते हैं तो ये आपकी स्किन के साथ साथ में आपकी बॉडी को भी अंदर से साफ करता है। एलोवेरा में इतने सारे गुण हैं दोस्तों कि आप इसको किसी भी चीज़ के साथ में अगर मिक्स करके अपने फेस पे या स्किन पे, हेयर पे लगाते हैं, बालों पे लगाते हैं, तो आपको उसका बेनिफिट बहुत अच्छे से मिलता है। बस आपको क्या करना होता है, आपको तरीका जानना ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि आप किसी भी चीज़ के साथ में कोई भी चीज़ मिक्स करके लगाएंगे और उसका आपको रिजल्ट मिल जाएगा, ऐसा नहीं होता है। हर रेमेडी का एक तरीका होता है, किसी भी चीज़ को बनाने का जैसे एक तरीका होता है। तो हमें क्या करना है, एलोवेरा को जिस प्रकार से मैंने काटा है पीसेस में, ऐसे काट के आपको कलौंजी और मेथी दाना के साथ में ग्राइंड करना है। देखिए दोस्तों, इसमें वैसे तो आपको पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि एलोवेरा खुद ही हंड्रेड परसेंट पानी वाला होता है, पानी ही होता है उसमें, ठीक है। तो हमें क्या करना है, इसको ग्राइंड करना है। देखिए इस तरह से हमें मिल जाएगा। देखिए लगाने को तो आप ऐसे भी लगा सकते हैं, लेकिन जब आप अपने बालों को धोएंगे दोस्तों, उस वक्त पे आपकी हालत खराब हो जाएगी, क्योंकि ये बालों में से निकलेंगे ही नहीं। इसके जो दाने हैं, जो इसका, जो पल्प है, ये निकलेगा ही नहीं। आप धोते रह जाएंगे, धोते रह जाएंगे, दो से तीन बार, तीन दिन तक आपको कंटिन्यू अपने बालों को रोज रोज धोना होगा, तब जाके ये निकलेंगे। तो इसका एक उपाय है कि आपको इसको बढ़िया से छान लेना है। छानने से क्या होगा कि सिर्फ हमें कंडीशनर मिल जाएगा हमारे बालों के लिए, जो एक लिक्विड हमें मिल जाएगा ना, वही लिक्विड को आपको अपने बालों में लगाना है। मसाज कैसे करनी है वो मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले आपको इसको अच्छे से बढ़िया से आपको इसको ना छान लेना है। देखिए अगर आप नहीं छानेंगे, जरा सा भी रह जाएगा तो आपके बालों में रह जाएगा। जब आप पानी से धोएंगे तो पानी आपका कितना सारा वेस्ट होगा। फिर आप बोलेंगे रेखा दी आपने क्या रेमेडी बता दी, हमारे तो बालों में से निकल ही नहीं रहा है। तो देखिए जब भी मैं रेमेडी बताती हूँ ना, उसके साथ साथ मैं उपाय भी बताती हूँ जिस जिस चीज़ का आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो ये एक तरीका है जो कि आपको करना है। आपको बढ़िया से इसको छान लेना है, चाहे तो छन्नी की हेल्प से करिए, चाहे तो आप कपड़े में डाल के उससे अच्छे से निचोड़ लीजिए। अब दोस्तों हमें इसमें डालना है दही। दही की जो प्रॉपर्टी है हमारे बालों के लिए वो है एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज।
कर्ड एक बहुत ही एक्सीलेंट इंग्रेडिएंट है जो आपके स्कैल्प के ऊपर इन्फेक्शन को तो भगाता ही है, साथ में रिड्यूस करता है स्टबर्न डेंड्रफ और इचीनेस से। अगर आपके बालों में बहुत ज़्यादा ही डेंड्रफ है जो हटती नहीं है, आप कर्ड लगा लो जी, आप देखो कितना बेनिफिट आपको मिलता है। साथ ही साथ उस डेंड्रफ की वजह से जो आपके बालों में खुजली होती है, बहुत लोगों को ना डेंड्रफ के बाद में खुजली होती है, और जब आप खुजाते हैं ना दोस्तों, बिलीव करिए उस जगह के बाल उड़ जाते हैं, क्योंकि डैंड्रफ उस जगह पे इतनी ज़्यादा जम जाती है, उसके बाद जब खुजली होती है तो वो अपने साथ में उन बालों को भी ले जाती है। जो जो लोग मेरी इस बात से सहमत हैं, प्लीज़ मुझे कमेंट ज़रूर करना किस किस के साथ में ये प्रॉब्लम हुई है कि उनके बालों में बहुत ज़्यादा डैंड्रफ थी, उन्होंने उस पर खुजली किया और वहाँ के बाल उड़ गए। ऐसा होता है दोस्तों, आप करके देखिएगा। कर्ड में पाया जाता है vitamin B five and D, जो कि आपके बालों के लिए एक सुपर फूड है। दोस्तों, दही हमारी स्किन के साथ में, हमारे स्किन के साथ में हमारे बालों के लिए भी बहुत अच्छा होता है। आप छोटे बच्चे को अगर बालों में दही लगाते हैं, सिर्फ सिर्फ आप उसको दही के साथ में वॉश करते हैं उसके बाल, तो आप देखिए कैसे रुई के जैसे उसके बाल नरम मुलायम हो जाएंगे। रेशम की जगह, रेशम की तरह उसके बाल लगेंगे। आप उसके बालों में हाथ लगाइए। मैंने मेरे बच्चों के, दोनों बच्चों के बालों में जब ये छोटे थे, मैंने बहुत सारी ऐसी चीज़ें लगाई हैं जो मेरी मम्मी, जो मेरी सासू माँ हमेशा मेरे को बताती थी। मेरी मम्मी ने मुझे बताया था कि मसूर दाल को भिगो के, रात को पानी में भिगो के अगले दिन उसको आपको पेस्ट बना के बच्चे के बालों में लगाना है। मेरी बेटी के बाल आप देख रहे हैं, इसके बाल बचपन से ही ऐसे हैं, क्योंकि मैंने मेरी बच्ची के बालों की बहुत केयर की है दोस्तों, क्योंकि मेरे बालों की केयर मेरी मम्मी ने की, मेरे बाल भी बहुत अच्छे थे। हर किसी के बालों के साथ में एक टाइम के साथ में दिक्कत आती है। कई बार प्रेगनेंसी के बाद में बाल झड़ जाते हैं, कई बार आपको जुकाम अगर एक्स्ट्रा रहता है, जुकाम की वजह से भी आपके बाल जो होते हैं ना दोस्तों झड़ते हैं। तो आपको इस बात का ध्यान देना है कि जुकाम आपको ना लगे, क्योंकि जुकाम आपके बालों को बहुत हद तक झड़ा देता है, कम कर देता है सर पे, ठीक है जी। और मेरे साथ ये साइनस की प्रॉब्लम रह चुकी है, तो मैं ये सब झेल चुकी हूँ, लेकिन अब तो मैं भगवान की कृपा से काफ़ी हद तक रिकवर हो गई हूँ, तो मैं बहुत हद तक उस चीज़ से निकल गई हूँ। तो देखिए आपको करना क्या है, इस तरह से बालों में अच्छे से आपको लगाना है और उसके साथ साथ में लगाते लगाते में ही आपको अपने बालों में मसाज भी करनी है। पूरे बालों में मैंने नहीं लगाया है, मैंने सिर्फ अपनी बेटी के जड़ों में लगाया है इस पेस्ट को, क्योंकि उसकी जड़ों के ऊपर ही मुझे ज़्यादा देना है, बाकी बाल उसके बहुत अच्छे हैं। तो मैंने सिर्फ उसके बालों की जड़ों में अच्छे से लगा के मसाज की और जो पेस्ट बच गया है उसको मैंने उसके बालों में ऊपर से खाली जैसे होता ना एक लेयर लगा दी है कि कंडीशनिंग भी हो जाएगी। कितने बढ़िया से आप दिख रहे होंगे। ये हेल्दी बाल हमें हमेशा चाहिए होते हैं, हर किसी को चाहिए होते हैं। तो बस मैं इसीलिए ये रेमेडी आपके लिए लेके आई हूँ। इसको करने के बाद में आपने मुझे अपने बालों का पहली बार वाला ही रिजल्ट शेयर भी करना है दोस्तों। मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर आप अपने बालों की पिक्चर शेयर करिए प्लीज़। अगर ऐसा आप करेंगे तो मैं उन पिक्चर्स को आगे उन व्यूवर्स को भी दिखा सकती हूँ जो कि पहली बार हमारे चैनल से जुड़ रहे हैं।
चैनल को लाइक कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसे ही वीडियोस लाने के लिए। और क्योंकि हमारी फैमिली बहुत जल्दी हंड्रेड के होने वाली है तो हम भी सेलिब्रेट करेंगे। और हंड्रेड के जैसे ही कंप्लीट होगा, मैं दस लोगों को एलोवेरा का जो शैशे मतलब पैकेट बॉटल आती है एलोवेरा की, वो मैं दस लोगों को दूंगी। क्योंकि आगे जाके अब मैं जैसे ही मेरा हंड्रेड के होने वाला होगा तो मैं किसी ना किसी वीडियो में कोई ना कोई ऐसा क्वेश्चन पूछूंगी जिसका आंसर उन्होंने मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर देना है। जितने लोग उसका आंसर देंगे उन लोगों को मैं एलोवेरा की बॉटल्स अपने से भेजूंगी, जो कि मेरी तरफ से एक रिटर्न गिफ्ट होगा। तो अच्छा लगेगा आप लोगों को भी। बालों के लिए भी यूज कर सकते हैं उसको और आप अपने स्किन के लिए भी यूज कर सकते हैं। एंजॉय करिए अपने हेल्दी ग्लोइंग शाइनी बालों को, फ्लॉन्ट करिए अपने बालों को अपनी फ्रेंड्स के साथ में, अपनी फैमिली के साथ में, और उनके साथ मेरी रेमेडीज को भी शेयर करिए दोस्तों। जितनी ज़्यादा फैमिली के मेंबर्स होते हैं उतना अच्छा लगता है हमें और ज़्यादा इंटरेक्ट करने में। आशा करती हूँ इस रेमेडी को करने के बाद में आपके रिजल्ट मुझे ज़रूर आएंगे। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक दीजिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, अपना ख्याल रखिए।